हेलो दोस्तों, this is Sundar Singh Mehra again how to Hindi के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का एक छोटा सा वीडियो एक रिक्वेस्ट वीडियो है और बहुत बहुत बेसिक वीडियो है। आप में से ही हमारे यूट्यूब सब्सक्राइबर ने पूछा है, भाई जीमेल में अकाउंट बनाते टाइम दो ऑप्शन आते हैं। पहला ऑप्शन आता है For Myself, दूसरा ऑप्शन आता है To Manage My Business. तो इन दोनों में क्या अंतर होता है बता दो। तो आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को यही बताने वाला हूं कि अगर आप लोग जीमेल में अकाउंट बना रहे हैं और आप लोगों को वहां पर ऑप्शन सेलेक्ट करने को मिलता है कि ये आप लोग अकाउंट क्यों बना रहे हैं, अपने लिए बना रहे हैं या फिर अपने बिजनेस को मैनेज करने के लिए बना रहे हैं, तो आप लोगों को कौन सा अकाउंट सेलेक्ट करना है और इन दोनों अकाउंट में क्या अंतर होता है। तो अगर आप लोग जानना चाहते हैं इसके बारे में तो फिर आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक का देखते रहिए। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने ब्राउज़र पे और जीमेल पे एक नया अकाउंट बना लेते हैं और फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा उसी की हेल्प से कि आप लोगों को यहाँ पर से कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है जब भी आप लोग जीमेल पे नया अकाउंट बनाते हैं। My self select करना है या फिर To Manage Businesses को सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए हम लोग आ गए हैं यहाँ पर से अपने ब्राउज़र पे और ब्राउज़र पे आप लोगों को Google डॉट कॉम टाइप करना है और उसके बाद एंटर प्रेस कर देना है। Google इसलिए टाइप करना है क्योंकि जो जीमेल है वो Google का प्रोडक्ट है और जो आप लोगों का अकाउंट बनता है वो जीमेल .com पे बनता है और आप लोग उसकी हेल्प से Google के सभी प्रोडक्ट को एक्सेस कर सकते हैं, फिर चाहे वो यूट्यूब हो, फिर चाहे वो प्ले स्टोर हो, Google ड्राइव हो, फोटोज़ हो, और भी इसके बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जैसे एडसेंस है, एडमोब है और भी बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, उसके बारे में हम कभी बाद में डिस्कस करेंगे। तो नया अकाउंट बनाने के लिए यहाँ पर आप लोग जैसे Google डॉट कॉम खोलेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिलता है टॉप राइट कॉर्नर पर साइन इन का। तो अगर आप लोगों ने अपने उसमें नया नया ब्राउज़र इंस्टॉल किया होगा तो यहाँ पर हो सकता है आप लोगों को साइन अप का ऑप्शन मिलेगा जब भी आप लोग यहाँ पर से Google डॉट कॉम खोलेंगे तो आप लोगों को उस पर क्लिक करना होगा। साइन अप का मिलेगा तो साइन अप पे क्लिक करना है, साइन इन का मिलेगा तो साइन इन पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर से साइन इन पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर से साइन इन पे क्लिक करा तो यहाँ पर ये देखिए हम लोगों को एक ऑप्शन मिलता है क्रिएट अकाउंट का। तो यहाँ पर से मैं क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि हम लोग एक नया अकाउंट बना रहे हैं। तो जैसे ही मैंने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करा तो यहाँ पर से देखिए हमारे पास दो ऑप्शन आ गए हैं। जैसे कि हमारे सब्सक्राइबर ने पूछा था कि इसमें दो ऑप्शन आते हैं, कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। पहला ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को मिलता है For Myself. तो अगर आप लोग कोई स्टूडेंट हैं या फिर कोई इंडिविजुअल हैं तो आप लोग यहाँ पर से For Myself को सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप लोग For Myself को सेलेक्ट करेंगे तो उस केस में क्या होगा, डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग जो होगी आप लोगों की वो बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहेगी। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को मिलता है To Manage My Businesses. अगर आप लोग ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो इसमें आप लोगों को क्या होता है, डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग जो होती है वो आप लोगों की बाय डिफ़ॉल्ट ऑन होती है। आप चाहें तो अगर आप लोगों ने My Self को सेलेक्ट कर रखा है तो आप लोग उसको बाद में अपनी डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग को ऑन भी कर सकते हैं। और डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग कहाँ होती है वो अभी मैं आप सभी लोगों को दिखाऊंगा। और पहले मैं बता देता हूँ कि डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग होती क्या है। डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग में क्या करता है Google, जो भी आप लोगों की वेब रिलेटेड एक्टिविटी होती है, एप्लीकेशन रिलेटेड एक्टिविटी होती है, या फिर आप लोगों की लोकेशन हिस्ट्री होती है, या फिर आप लोगों की यूट्यूब की हिस्ट्री होती है, उस सभी को ये ट्रैक करता है ताकि आप लोगों को कस्टमाइज रिकमेंडेशन दे सके जिससे आप लोग अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। बस यही इसमें अंतर होता है कि आप लोगों की डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग जो होती है वो बाय डिफॉल्ट इसमें ऑफ रहती है और इसमें ऑन रहती है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कहाँ पर होती है और कहाँ पर से इसको आप लोग ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो हम लोग एक नया अकाउंट बनाते हैं For Myself के लिए। तो मैं यहाँ पर से क्या करता हूँ, क्रिएट अकाउंट पर गया और For Myself को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
जैसे ही मैंने For Myself को सेलेक्ट करा तो यहाँ पर आप लोगों से अपना नाम एंटर करने के लिए बोल रहा है। आप लोग यहाँ पर से फर्स्ट नेम डाल दीजिए अपना और उसके बाद यहाँ पर से आप लोग अपना लास्ट नेम डाल दीजिए। तो मैं यहाँ पर से फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को अपना यूज़र नेम सेट करने के लिए बोल रहा है और ये जो यूज़र नेम होगा यही आप लोगों की ईमेल आईडी होगी at the rate Gmail dot com के नाम पे। और कोशिश कीजिए कि अपनी ईमेल आईडी जो है वो आप लोगों ने मीनिंगफुल रखनी है। आप लोगों ने इसमें कोई भी रैंडम नंबर्स नहीं डाल देने हैं, क्योंकि हो सकता है भविष्य में अगर आप लोगों को किसी को ईमेल भेजनी हो तो जिसको भी आप लोग ईमेल भेजेंगे, अगर आप लोगों ने अपनी ईमेल आईडी में रैंडम नंबर्स डालेंगे जो कि किसी के समझ में नहीं आ रहे हैं, तो वो हो सकता है कि उसको स्पैम समझे और आप लोगों को, आप लोगों की ईमेल जो है उसको रीड ना करे। तो आप लोग यहाँ पर से मीनिंगफुल अपना यूज़र नेम रख लीजिए, मतलब ईमेल आईडी रख लीजिए। तो मैं यहाँ पर से देखता हूँ कि मेरे को क्या मिलता है। मैं यहाँ पर से अपना यूज़र नेम जो है वो सेट करता हूँ। तो यहाँ पर से देखिए मैंने अपना ईमेल आईडी जो है वो डाल दिया है। आप लोगों को अपना ईमेल आईडी डालने के लिए आप लोग लेटर्स का यूज़ कर सकते हैं, नंबर का यूज़ कर सकते हैं और स्पेशल कैरेक्टर में सिर्फ डॉट का यूज़ कर सकते हैं, एक पीरियड का। तो यहाँ पर मैंने अपना ईमेल आईडी जो है वो बना दिया, Sundar Singh Mehra dot live at the rate Gmail dot com, ये मेरा ईमेल आईडी रहेगा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर से अपना पासवर्ड डालना है और फिर उसी पासवर्ड को कंफर्म करना है। तो मैंने अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और अपना ईमेल आईडी और अपना पासवर्ड जो है वो यहाँ पर से सेट कर दिया। अब आप लोगों को यहाँ पर से नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो उसके बाद यहाँ पर से देखिए Google हमसे बोल रहा है वेरीफाई योर फ़ोन नंबर, हमसे अपना मोबाइल नंबर ऐड करने के लिए बोल रहा है ताकि Google ये वेरीफाई कर ले कि हम लोग ही अपना अकाउंट बना रहे हैं। तो आप लोगों का जो भी मोबाइल नंबर होगा उसको यहाँ पर एंटर कर दीजिए। मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर करके इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर से अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैंने नेक्स्ट पे क्लिक करा तो जो भी मेरा मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पे Google ने एक ओटीपी भेज दिया है। हम लोग उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर कर देते हैं और उसके बाद हम लोगों को वेरीफाई पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर से ओटीपी निकाल लेता हूँ और उसको यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर से ओटीपी इसमें एंटर कर दिया। अब मैं यहाँ पर से वेरीफाई पे क्लिक कर देता हूँ। तो उसके बाद यहाँ पर से देखिए हम लोग नेक्स्ट पेज पे आ गए हैं और ये मेरे से बोल रहा है सुंदर वेलकम टू Google. और मेरा जो अकाउंट है जो मैंने अभी बनाया था Sundar Singh Mehra dot live at Gmail dot com और उसके बाद मेरा मोबाइल नंबर जो मैंने यहाँ पर एंटर करा था वो यहाँ पर लिखा हुआ आ गया। अभी आप लोगों से बोल रहा है रिकवरी ईमेल एड्रेस डालने के लिए, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसको छोड़ सकते हैं, लेकिन आप लोगों को ये डाल देना चाहिए। हो सकता है कल के दिन आप लोग ये वाला जो ईमेल है, मतलब जो आप लोग नया बना रहे हैं उसका पासवर्ड भूल जाते हैं, तो आप लोग अपने इस अकाउंट की हेल्प से रिकवरी कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल दीजिए। फिर आप लोगों को अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा और फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पर से रिकवरी ईमेल डाल देता हूँ, अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर जेंडर को सेलेक्ट कर लेता हूँ, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो मैंने यहाँ पर से अपना रिकवरी ईमेल डाल दिया है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर दिया, जेंडर सेलेक्ट कर दिया। अब हम लोग यहाँ पर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर से देखिए ये हमसे बोल रहा है get more from your number और हमसे अपना नंबर जो है वो ऐड करने के लिए बोल रहा है। और अगर हम लोग अपना नंबर इसमें ऐड करते हैं तो आप लोग वहाँ पर से रिसीव कर सकते हैं वीडियो कॉल एंड मैसेज और उसके बाद make Google services including ads more relevant to you. तो आप लोगों को ये ऐड दिखाने के लिए बोल रहा है ज़्यादा रिलीवेंट। तो आप लोग यहाँ पर से इसको अगर अपना नंबर ऐड करना चाहते हैं तो येस I am in पे क्लिक कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर से इसको स्किप कर देता हूँ।
उसके बाद यहाँ पर से देखिए आप लोगों के पास प्राइवेसी एंड टर्म्स का एग्रीमेंट आ गया। आप लोगों को नीचे को स्क्रॉल करना होगा और इसको एग्री कर लेना होगा। तो मैं यहाँ पर से एग्री कर लेता हूँ। तो जैसे मैंने एग्री करा तो यहाँ पर से देखिए हम लोगों का अकाउंट जो है वो बन गया और इसने डायरेक्ट हम लोगों को इसमें लॉगिन कर दिया। तो यहाँ पर से देखिए हम लोग, मैंने जो अकाउंट बनाया था Sundar Singh Mehra dot live at Gmail dot com. अब अगर आप लोग जीमेल यूज़ करना चाहते हैं तो जीमेल यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर से जीमेल खोल दिया नेक्स्ट स्टेप पे। जैसे मैंने यहाँ पर से जीमेल खोला तो ये अब हम लोगों को जीमेल अकाउंट में लॉगिन करने देगा और हम लोग यहाँ पर से अपने जीमेल को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए जो जीमेल अकाउंट है वो नया नया फ्रेश यहाँ पर लोड हो रहा है और यहाँ पर से देखिए Google की ओर से कम्युनिकेशन आया है जिसमें यहाँ पर से इसको पहले यहाँ पर से हम पॉपअप को ओके कर देते हैं और यहाँ पर से देखिए finish setting up your new Google account. तो आप लोग यहाँ पर से इस पर क्लिक कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पर से देखिए गेट Google को आप लोगों को यहाँ पर से बोल रहा है, पहले बोल रहा है hi Sundar, welcome to Google, your new account comes with access to Google product apps and services, here are few tips to get you started. तो आप लोगों को यहाँ पर से कुछ टिप्स दे रहा है। तो हम लोगों ने यहाँ पर से देखिए अपना जो जीमेल अकाउंट है वो बना लिया सक्सेसफुली। अब अगर आप लोगों को Google का कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करना है तो आप लोग उसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर से यूट्यूब खोल लेता हूँ। यूट्यूब जैसे मैंने खोला तो यहाँ पर से अब आप लोगों को इसमें साइन इन करना होगा। मैं यहाँ पर से साइन इन पे क्लिक कर देता हूँ और ये साइन इन जैसे मैंने क्लिक करा साइन इन पे तो यहाँ पर से हम लोगों ने जो नया अकाउंट बनाया था उसमें डायरेक्ट इसने साइन इन कर दिया, क्योंकि आप लोग अपने एक Google अकाउंट से जो कि आप लोगों का जीमेल में बनता है उससे आप लोग Google के सभी प्रोडक्ट को एक्सेस कर सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा था कि डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग कहाँ पर आप लोगों को मिलती है, तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना होगा, माई अकाउंट्स में जाना होगा। माई अकाउंट्स में आप लोगों को जाने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा, Google खोलते हैं पहले, मैं आपको तरीका बताता हूँ। Google dot co dot in हमने यहाँ पर से खोल लिया है, फिर Google डॉट कॉम खोल लीजिए और उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर से माई माई अकाउंट आप लोग यहाँ पर से टाइप कर लीजिए। तो जैसे आप लोग my account पे टाइप करेंगे तो यहाँ पर से देखिए account dot Google dot com आपको मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पर से account dot Google dot com खोल लीजिए। तो यहाँ पर से देखिए हम लोग अपने Google अकाउंट पे आ गए हैं, my account dot Google dot com, और उसके बाद यहाँ पर डेटा एंड पर्सनलाइजेशन सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को मिलता है। आप लोगों को इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पर से इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से देखिए एक्टिविटी कंट्रोल के अंदर हम लोग यहाँ पर से आ गए हैं और यहाँ पर से देखिए हमारी जो वेब और एप्लीकेशन एक्टिविटी है वो यहाँ पर से पॉज है और लोकेशन हिस्ट्री जो है वो भी पॉज है और यूट्यूब की जो हिस्ट्री है वो भी यहाँ पर से पॉज है। अगर आप लोग इनको इनेबल करना चाहते हैं, आप लोग इनको ऑन करना चाहते हैं तो आप लोगों को इस पर क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों के पास ऑप्शन आता है वेब एंड ऐप एक्टिविटी को आप लोग यहाँ पर से ऑन कर सकते हैं। तो जैसे आप लोग यहाँ पर से इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को इसके बारे में बता रहा है, आप लोग इसको पढ़ लीजिए और फिर आप लोग यहाँ पर से टर्न ऑन पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों की वेब और एप्लीकेशन एक्टिविटी है वो यहाँ पर से ऑन हो जाएगी। फिर हम लोग यहाँ पर से इसको बैक करते हैं। अगर आप लोग अपनी लोकेशन हिस्ट्री भी यहाँ पर से ऑन करना चाहते हैं तो लोकेशन हिस्ट्री भी कर सकते हैं और अगर आप लोग यूट्यूब हिस्ट्री ऑन करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ पर से अपनी यूट्यूब की हिस्ट्री को भी ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग को ऑन का ऑप्शन मिलता है, आप लोग इसको पढ़ना चाहते हैं पढ़ लीजिए और ऑन यहाँ से कर सकते हैं। तो बस यही अंतर होता है कि आप लोगों की जो डेटा और पर्सनलाइजेशन सेटिंग होती है वो यहाँ पर से my self वाले में ऑफ रहती है और अगर आप लोग बिजनेस अकाउंट सेलेक्ट करेंगे तो उस केस में आप लोगों का वो ऑन रहती है, ताकि Google आप लोगों को कस्टमाइज रिकमेंडेशन दे सके जिससे आप लोग अपने बिजनेस को और ग्रो कर पाएँ।
तो अगर आप लोग अपने एक जीमेल अकाउंट से मल्टीपल जीमेल अकाउंट को एक्सेस करना चाहते हैं तो आप लोग ये वाला वीडियो देख लीजिए, इसका लिंक मैं आप सभी लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा और आप लोगों के काम आया तो यहाँ पर लाइक बटन में क्लिक करके इसको जरूर लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आप लोगों के कोई सवाल या फिर सुझाव है तो भी आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं या फिर बता सकते हैं। और ऐसे ही कंप्यूटर, इंटरनेट, मोबाइल, वेब और टेक्नोलॉजी से संबंधित latest tips and tricks and tutorials और How To वीडियो देखने के लिए आप हमारा How To Hindi YouTube channel अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है तो बगल में बनी घंटी को दबा लीजिए और नोटिफिकेशन आइकन को ऑल सेट कर दीजिए। इससे होगा कि जितनी भी हम वीडियो डालेंगे How To Hindi में उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा और फिर आप लोग उस वीडियो को सबसे पहले देख सकते हैं। Thank you for watching, bye and take care. देखते रहिए, सीखते रहिए How To Hindi.